बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम आपका lesson the Gulistan of Sadi by Sheikh Sadi ये पढ़ने जा रहे हैं। इसके इंग्लिश ट्रांसलेशन है। सादी जो हैं बेसिकली पर्शियन राइटर हैं और यहाँ उनकी पर्शियन राइटिंग की इंग्लिश ट्रांसलेशन जो है वो दी गई है। तो चलें शुरू करते हैं। Sheikh Sadi was a great story teller. Sheikh Sadi एक अजीम दास्तान गो थे। He speaks to all nations. वो तमाम अकवाम से बात करते हैं। एंड is परपेचुअली मॉडर्न, और इसके साथ साथ वो हमेशा के लिए जदीद हैं। सेड अमरसन, अमरसन उनके बारे में कहता है। He thought of the Gulistan as one of the Bibles of the world. वो गुलिस्तान को दुनिया की इल्हामी किताबों में से एक किताब समझता है। For he found in it, क्योंकि उसे मिला इसके अंदर, the universality of moral law, ज़ाब्ता इखलाक की आलमगीरियत, यूनिवर्सैलिटी आलमगीरियत, ऑफ मॉरल लॉ ज़ाब्ता इखलाक की। The Gulistan translated in Latin and English, Gulistan जिसका तर्जमा लैटिन लातिनी एंड इंग्लिश और इंग्लिश में किया गया, became love for the people, लोगों के लिए मोहब्बत का बायस बनी, मतलब लोगों ने इसे बहुत पसंद किया। गुलिस्तान के लातीनी और अंग्रेज़ी तर्जमे लोगों ने बहुत पसंद किए। It is interesting to note that English scholars use Sadi's translated parables. ये दिलचस्प बात काबिल ज़िक्र है कि अंग्रेज़ उलमा इस्तेमाल करते रहे सादीज़ ट्रांसलेटेड पैराबल्स, सादी की तर्जमा शुदा हकायात, इन देयर डिवाइन बुक्स, अपनी रूहानी किताबों में। टिल, यहाँ तक कि इट वॉज डिस्कवर्ड, ये दरियाफ्त हो गया, to be an English translation, कि ये तो इंग्लिश तर्जमा है, ऑफ अ लैटिन वर्जन, एक लातीनी किताब का, ऑफ पर्शियन ओरिजिन, जो कि असल में पर्शियन में लिखी गई है। तो ये दिलचस्प बात काबिल ज़िक्र है कि अंग्रेज़ आलम सादी की तर्जमा शुदा हकायतों को अपनी मुक़द्दस किताबों में इस्तेमाल करते थे। यहाँ तक कि ये मालूम हुआ कि ये लातीनी किताब का अंग्रेज़ी तर्जमा है जो कि असल में फ़ारसी का तर्जमा थी। Edward Arnold has aptly described, Edward Arnold ने बड़े मुनासिब तरीके से बयान किया है गुलिस्तान इन कलिनरी टर्म्स, गुलिस्तान को खाने पीने के मुतल्लिक टर्म इस्तिलाहात में एज एन इंटेलेक्चुअल पुलाव, जहानत का पुलाव, अ लिटरेरी करी, एक अदबी सालन, अदबी शोरबा, अ कबाब ऑफ वर्सटाइल जीनियस और हमागीर जहानत का कबाब। तो एडवर्ड आर्नल्ड ने खाने पीने की इस्तिलाहात में गुलिस्तान के बारे में बजा तौर पर कहा है कि ये एक फ़हम फ़रासत का पुलाव, एक अदबी सालन और हमागीर जहानत का एक कबाब है। The readers are sure to enjoy these parables. पढ़ने वाले कारीन जो हैं वो यकीनन इंजॉय करते हैं, लुत्फ़ लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं these parables इन हकायात को एज फूड फॉर थॉट, क्योंकि ये उनके ख़यालात को जला बख्शती हैं। तो चलें हकायात की तरफ आते हैं जो इसमें बयान की गई हैं। Once a king and a Persian slave were sailing in the same boat. एक दफ़ा एक बादशाह और एक ईरानी ग़ुलाम एक ही कश्ती में सफ़र कर रहे थे। पर्शियन ईरानी। The slave had never been at sea. जो ग़ुलाम है वो कभी भी उसने समंदरी सफ़र नहीं किया था। And never experienced any calamity, और उसे किसी मुसीबत से वास्ता नहीं पड़ा था। After some time the boat was hit by a storm. थोड़ी देर के बाद कश्ती को एक तूफ़ान ने आ लिया। एंड स्टार्टेड टोजिंग, और वो हिचकोले लेने लगी। It was very inconvenient for the passengers. ये मुसाफिरों के लिए बड़ी तकलीफ़ का बायस था। ऑल रिमेन क्वाइट, सब लोग खामोश रहे, एक्सेप्ट द स्लेव, मासवाए उस ग़ुलाम के, who in fear of being drowned, जो कि डूब जाने के खौफ से बिगेन टू क्राई, चिल्लाने लगा, एंड ट्रैम्बल, और कांपने लगा, and created inconvenience for the others, और दूसरों के लिए बेआरामी का बायस बना। The others tried to pacify him, दूसरे लोगों ने उसको पुरसकून करने की कोशिश की, बाय काइंडनेस, शफ़क़त से, एंड अफेक्शन, और मोहब्बत से। But he did not hear anybody, लेकिन उसने किसी की भी बात ना सुनी। When the uneasiness lasted longer, जब बेचैनी ज़्यादा देर तक बा, बाकी रही, the king also became displeased, तो बादशाह भी नाखुश हुआ। In that boat there happened to be a sergeant, उस कश्ती में एक सार्जेंट भी मौजूद था, एक सिपाही भी मौजूद था। हु सेड, जिसने कहा, विद योर परमिशन, अगर आपकी इजाज़त हो, मे आई क्वाइटन हिम, क्या मैं उसे खामोश करवाऊँ? It will be a great favour, the king said. बादशाह ने कहा, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। The sergeant ordered the slave to be thrown into the water. तो सार्जेंट ने हुक्म दिया कि उस ग़ुलाम को पानी में फेंक दिया जाए। So that he could have experience, ताकि वो तजर्बा कर सके, द ट्रू डेंजर, असल ख़तरे का, ऑफ लाइफ, ज़िंदगी के असल ख़तरे का।
Two person threw him in the sea दो लोगों ने उठाकर उसे समंदर में फेंक दिया। And when he was about to be drowned और जब वो डूबने के करीब था they pulled him back to the boat तो उन्होंने उसे कश्ती में वापस खींच लिया। And he clung the stern वो पिछले हिस्से से चिमट गया। With both of his hands अपने दोनों हाथों से उसने पिछला हिस्सा पकड़ लिया। स्टर्न होता है कचली कश्ती का पिछला हिस्सा। Then he sat down in corner तब वो एक कोने में बैठ गया एंड रिमेन क्वाइट खामोश हो गया। This appeared strange to the king ये बादशाह के लिए बड़ा अजीब था। Who could not comprehend जो कि ना समझ पाया द विजडम दानाई को इन द एक्शन इस काम के पीछे। टेकन बाय द सार्जेंट जो कि सार्जेंट ने किया था। And he asked for it और उसने इसके बारे में पूछा। द सार्जेंट रिप्लाइड सार्जेंट ने जवाब दिया before he had experienced the danger of being drowned डूबने के ख़तरे का तजर्बा करने से पहले ही न्यू नॉट वो नहीं जानता था about the safety of the boat कश्ती की सलामती के बारे में। A man does not realize the worth of safety एक आदमी जो है वो मुसीबत से तहफ़्फ़ुज़ की कदर कीमत को नहीं जानता फ्रॉम द मिसफॉर्चून बदकिस्मती से या मुसीबत से। Until he has tasted it यहाँ तक कि वो उसका मज़ा ना चख ले। जी, अब आते हैं हम सेकंड कहावत की तरफ second parable it is related ये बयान किया जाता है that while a deer was being roasted कि एक दफ़ा एक हरन जो है वो भुना गया फॉर नौशिरवा नौशिरवा के लिए अ किंग ऑफ पर्शिया जो कि ईरान का बादशाह था फेमस फॉर his justice जो कि बहुत मशहूर था अपने जस्टिस के लिए, अपने अदलो इंसाफ के लिए। No salt could be found नमक ना मिल पाया। A boy was sent to a village एक आदमी गांव को भेजा गया टू ब्रिंग सम साल्ट कि वो कुछ नमक लेकर आए। The boy brought it लड़का ले आया and presented it to the king और बादशाह को पेश किया। Who asked जिसने पूछा whether he had paid for it कि क्या तुमने इसकी कीमत अदा की? नो सेड द बॉय लड़के ने कहा, नहीं। पे फॉर द साल्ट नमक की कीमत अदा करो सेड द किंग बादशाह ने कहा। Lest it should become a custom ऐसा ना हो कि ये रवाज बन जाए and the village be ruined और गांव तबाह हो जाए। हैविंग बीइंग आस्क्ड जब पूछा गया what harm could arise क्या नुकसान पहुंच सकता है from such a trifling demand इतनी मामूली सी चीज़ लेने से। The foundation of oppression foundation बुनियाद ऑफ ओप्रेशन जुल्म की, वो स्मॉल छोटी थी सेड द किंग बादशाह ने कहा। However Whoever enlarged it, जिस किसी ने इसको बढ़ाया, so that it reached it its present magnitude, कि ये अपनी मौजूदा जसामत तक पहुंच गई, is at fault, वो गलती पर है। मतलब ये कि जुल्म की बुनियाद जो भी रखता है और जुल्म फिर जब बढ़ता जाता है तो सबसे पहले गुनाह और गलती उस शख्स की है जिसने उस जुल्म की बुनियाद रखी। If the king eats one apple from the garden, अगर एक बादशाह जो है वो बाग में से एक सेब खा लेता है, ऑफ अ सब्जेक्ट, राया के बाग में से, his slaves will pull down, तो उसके ग़ुलाम मार गिराएंगे, द होल ट्री, मतलब जड़ से उखाड़ फेंकेंगे, द होल ट्री पूरे दरख्त को, फॉर फाइव एग्स, पांच अंडों के लिए, विच द किंग अलाउज, जिसकी बादशाह इजाज़त दे देता है, to be taken by force, ज़बरदस्ती लेने की। The people belonging to his army, उसकी आर्मी से मुतल्लिक लोग, will put a thousand fowls on the spit, तो हज़ारों परिंदों को सीख पर चढ़ा देंगे। A tyrant does not remain, एक ज़ालिम हुक्मरान ज़िंदा नहीं रहता, बाकी नहीं रहता, इन द वर्ल्ड, दुनिया में, but the curse on him, लेकिन उस पर जो लानत होती है, अबाइड्स, बरकरार रहती है, फॉर एवर, हमेशा के लिए। तो मतलब जुल्म की जो बुनियाद रखता है और वो जुल्म या वो बुराई जब तक दुनिया में जारी रहती है तो उसकी लानत उस पहले शख्स पर, उस बुनियाद रखने वाले शख्स पर पड़ी पड़ती है। जी, अब आ जाते हैं हम थर्ड पैराबल की तरफ, हमारी तीसरी कहावत। A king fell seriously ill, एक बादशाह बहुत शदीद बीमार पड़ गया, and all hopes of his recovery vanished, और उसकी सेहतयाबी की तमाम उम्मीदें ख़त्म हो गईं। The more the disease was cured, जितना ज़्यादा बीमारी का इलाज किया गया, the more it became painful, उतनी ही ज़्यादा ये तकलीफ़ देह होती गई। At last the physicians agreed, यहाँ तक कि मुआलिज इस बात पर अग्री हो गए, इस बात पर मान गए, that this disease could not be cured, कि इस बीमारी का इलाज नहीं किया जा सकता, except by means of bile, कि एक ख़ास किस्म का बाइल, सफरा, खून हासिल किया जाए, ऑफ अ पर्सन, ऐसे शख्स का, एंड्योर्ड विद सर्टन क्वालिटीज़, जिसके अंदर कुछ ख़ास खूबियाँ मौजूद हों। Orders were issued to search for an individual of this kind, अहकामात जारी कर दिए गए कि इस किस्म के शख्स की तलाश की जाए। A son of a farmer was discovered, एक किसान का बेटा दरियाफ्त हुआ, टू पोजेस, जिसके अंदर मौजूद थी, द क्वालिटीज़, वो तमाम खूबियाँ, मेंशन बाय द डॉक्टर्स, जो कि अतबा ने, अतबा तबीब की जमा, जो कि डॉक्टर्स ने बयान की थी। द किंग समन्ड The father and mother of the boy. बादशाह ने उस लड़के के वालिद और वालदा को बुला भेजा। हुज कंसेंट, जिसकी रजामंदी, ही गॉट, उसने हासिल कर ली, by giving them a huge amount of wealth, उन्हें दौलत की एक बड़ी मिकदार देकर, बहुत सारी दौलत देकर। The Qazi issued a decree, काजी ने हुक्म जारी कर दिया, टू शेड, के बहा दिया जाए, the blood of a person, एक आदमी का खून, for the health of a king, बादशाह की सेहत के लिए। The boy was brought to the altar, लड़के को कुर्बान गाह पर लाया गया। आल्टर कुर्बान गाह। And the executioner was directed, और जल्लाद को, अ, हुक्म दिया गया, टू स्लाटर द बॉय, कि वो लड़के को ज़िबा कर दे। When all was ready, जब सब कुछ तैयार था, the boy looked toward the sky, लड़के ने आसमान की तरफ देखा, एंड स्माइल्ड, और मुस्कुराया। Why do you laugh in such a position, the king asked. बादशाह ने कहा, ऐसी हालत में तुम क्यों मुस्कुरा रहे हो? A son looks to the affection of his parents, said the boy. लड़के ने कहा, एक लड़का जो है अपने वालिदैन की मोहब्बत की तरफ देखता है। If they fail, अगर वो नाकाम हो जाएं, they are expected to bring the case before the Qazi to seek justice, तो उनका मुकदमा काजी के सामने लाया जाता है कि इंसाफ हासिल किया जाए। But in the present case, लेकिन मौजूदा सूरत हाल में, द पेरेंट्स हैव अग्रीड, वालिदैन रजामंद हो गए हैं, to get my blood shed, मेरा खून बहाने के लिए, for the trash of this world, इस दुनिया के कूड़ा किरकिट के बदले में, मतलब घटिया माल के बदले में। The Qazi has issued a decree, काजी ने हुक्म जारी कर दिया है, डिक्री हुक्म, टू किल मी, कि मुझे मार दिया जाए। द किंग थिंक्स, बादशाह सोचता है, ही विल रिकवर, कि वो सेहतयाब हो जाएगा, हिज हेल्थ, मतलब वो अपनी सेहत वापस पा लेगा, ओनली थ्रू माई स्लेइंग, मेरे कत्ल करने से ही। And I see no other refuge, तो मैं कोई पनाह नहीं पाता, बिसाइड्स गॉड, खुदा के अलावा, अलमाइटी बुज़ुर्ग बरतर, खुदा बुज़ुर्ग बरतर के अलावा मैं कोई और पनाह नहीं पाता। To whom shall I complain, किसको करूँ मैं शिकायत, अगेंस्ट योर ब्रूटैलिटी, तुम्हारे जुल्म के ख़िलाफ़। If I am to seek justice from your hand, अगर मुझे तुम्हारे हाथ से इंसाफ चाहिए हो तो। द किंग फेल्ट डिस्टर्ब, बादशाह परेशान हो गया। And on hearing these words, और ये अल्फाज सुनते ही, he could not control his tears, वो अपने आंसू ना रोक पाया। एंड सेड, और उसने कहा, it is better for me to die, मेरे लिए बेहतर है कि मैं मर जाऊं, than to shed the blood of an innocent boy, बजाय इसके कि मैं किसी मासूम लड़के का खून बहाऊं। He kissed the head and eyes of the boy, उसने लड़के के माथा चूमा और उसकी आंखों पर बोसा दिया। And presented him with a lot of wealth, और उसे बहुत सारी दौलत पेश की। इट इज़ सेड, ये कहा जाता है, that the king also recovered within a week, कि वो बादशाह भी एक हफ्ते के अंदर अंदर सेहतयाब हो गया। जी बच्चे, ये था आपका लेसन, इसको वाइंड अप करते हैं हम।